नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। दोस्तों, किसानों के लिए यह एक बड़ी खुशखबरी है जो हम आपको देने जा रहे हैं, क्योंकि सरकार द्वारा 15 मई 2022 तक किसानों को 11वीं किस्त मिलने जा रही है। लेकिन किस्त आने से पहले उनको कुछ सुधार करने होंगे। वह चार बड़ी गलतियाँ सुधारनी होगी जिसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों, काफ़ी किसान ऐसे हैं जिनको सातवीं, आठवीं, दसवीं, नौवीं किस्त नहीं मिल पाई है। अगर आप इन चार गलतियों को सुधार लेते हैं तो दोस्तों आपको पक्का जितनी भी रुकी हुई किस्तें हैं आपके अकाउंट में सरकार द्वारा ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। लेकिन दोस्तों, वह गलतियाँ क्या हैं वह हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। और साथ ही साथ दोस्तों, कुछ किसान ऐसे भी हैं जिनको सरकार चार हज़ार रुपये देने जा रही है, तो वह किसान कौन से हैं उनके बारे में भी बताएंगे। अगर आप भी किसान हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक आप देखते रहिएगा, स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा, क्योंकि काफ़ी किसान ऐसे होते हैं कि वीडियो को स्किप कर देते हैं और दोस्तों जो उनकी जानकारी होती है वह उनसे छूट जाती है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा कंप्लीट देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करके दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि kisan samman nidhi yojana से रजिस्टर्ड किसानों को अब सरकार की तरफ से ग्यारहवीं किस्त मिलने जा रही है। लेकिन दोस्तों किस्त आने वाली जो है वह किसे मिलेगी या किसे नहीं, उसके बारे में हम आपको बताएंगे। साथ ही साथ दोस्तों किस्त आने से पहले ही सभी किसानों को चार बड़ी गलतियां सुधारनी होंगी और दोस्तों तभी वह किस्त को प्राप्त कर पाएंगे। मैं आपको बताना चाहूँगा कि काफ़ी किसान ऐसे भी हैं जिन्होंने कोई भी गलती नहीं की है, लेकिन फिर भी उन किसानों को दोस्तों आने वाली जो किस्त है ग्यारहवीं वह प्राप्त नहीं हो पाएगी। तो वह क्यों नहीं आ पाएगी दोस्तों, उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। सबसे पहले हम आपको चार बड़ी गलतियां बताएंगे, उसके बारे में दोस्तों आपके बारे में एक बड़ी जो अपडेट है जो सरकार द्वारा जारी की गई है उसकी भी जानकारी हम आपको देंगे। दोस्तों कुछ किसान ऐसे हैं जिनको सरकार द्वारा ग्यारहवीं किस्त नहीं मिलेगी, तो वह किसान कौन से हैं चलिए उसके बारे में जान लेते हैं। और साथ साथ दोस्तों कुछ किसान ऐसे हैं जिनको चार हज़ार रुपये मिलने वाले हैं, लेकिन यह सभी किसानों को लाभ नहीं दिया जाएगा। इनके चार हज़ार रुपये जो सरकार की तरफ से दिए जाएंगे वह कुछ ही किसान ऐसे होंगे, सभी किसानों को यह लाभ नहीं दिया जाएगा। चलिए दोस्तों आगे आपको बता दें कि kisan samman nidhi yojana में कई बड़े अपडेट किए गए हैं, यह बात आप सभी जानते भी हैं, जिसके चलते काफ़ी किसानों को किस्त नहीं मिल पा रही है। दोस्तों, अपडेट के अनुसार अगर आपने उन अपडेटों का सुधार किया है या फिर उनको लागू किया है तो दोस्तों आपको वह किस्त मिल पाएगी। अगर वह किसान अपनी गलती को सुधार लेते हैं तो दोस्तों उनको आने वाली जो किस्त है वह मिलती रहेगी और उनकी कोई भी किस्त नहीं रुकेगी। सबसे पहले आपको बता दें कि हाल ही में प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana से रजिस्टर्ड किसानों को ई के वाई सी करने के लिए कहा गया है। जिन किसानों ने अभी तक ई के वाई सी नहीं की है तो दोस्तों जल्द से जल्द ई के वाई सी कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों यह सबसे बड़ा अपडेट सरकार की तरफ से जारी किया गया है। जो किसान ई के वाई सी करेगा उनको ही ग्यारहवीं किस्त मिल पाएगी और जो किसान ई के वाई सी को नहीं कर पाएंगे उनको दोस्तों किस्त नहीं दी जाएगी और ग्यारहवीं किस्त उनकी सरकार द्वारा रोक ली जाएगी। यह बात आपको ध्यान में रखनी होगी। दोस्तों अगर आपने के वाई सी नहीं कराई है तो आप जल्द से जल्द के वाई सी को कंप्लीट करा लीजिएगा। वहीं दोस्तों के वाई सी कराने के लिए आपके पास आधार कार्ड होना ज़रूरी है, तभी आपको के वाई सी यानी कि जो किस्त है वह मिल पाएगी। अब दोस्तों वह कौन सी गलतियां, चलिए सबसे पहले हम गलतियों के बारे में जान लेते हैं, उसके बारे में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे अपनी किस्त को प्राप्त कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो गलती पाई गई है, नंबर एक गलती, किसान फार्म भरते वक्त अपना अंग्रेजी में नाम लिखते हैं, यानी कि गलती माफ़ी चाहेंगे, हिंदी में नाम लिखते हैं। जिन किसानों ने अपना नाम हिंदी में लिखा है वे दोस्तों किस्त नहीं ले पाएंगे और जिन किसानों ने इंग्लिश में नाम लिखा है फार्म में उनको दोस्तों किस्त दी जाएगी। अगर आपने ऐसी गलती की हुई है तो दोस्तों आपको वह गलती सुधारनी होगी और दोबारा से अपने नाम को अंग्रेजी में लिखना होगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आगे बात करते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पर जो गलती है वह ये है कि अगर आवेदन में नाम और बैंक खाते में आवेदक का नाम अलग-अलग है तो उनको किस्त नहीं दी जाएगी और उनकी किस्त जो है अटक जाएगी। यानी दोस्तों किसानों ने अगर फार्म भरते वक्त अपने फार्म में अलग नाम दिया है और बैंक खाते में आपका अलग नाम है तो ऐसी स्थिति में भी सरकार द्वारा किस्त नहीं दी जाएगी। तो आपका बैंक और फार्म में जो भी नाम है वह सेम होना चाहिए, एक जैसा होना चाहिए। वहीं दोस्तों नेक्स्ट जो गलती है, तीसरी जो गलती है दोस्तों वह आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर बैंक का आई एफ एस सी कोड या फिर बैंक अकाउंट नंबर गलत दिया हुआ है तो दोस्तों वह सही कराना होगा, क्योंकि दोस्तों जैसे सरकार द्वारा किसानों का फॉर्म को वेरीफाई किया गया है, किसानों की जानकारी को वेरीफाई किया गया है, तो दोस्तों उनमें काफ़ी गलतियां पाई गई हैं। दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि वह जो गलतियाँ है वह क्या है। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, हाल ही में बैंक के विलय के कारण आईएफएससी कोड बदल गए हैं। दोस्तों काफ़ी व्यक्ति ये बात नहीं जानते होंगे, क्योंकि दोस्तों काफ़ी ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनको गलती का ही पता नहीं होता है। तो हम आपको बता दें कि बैंकों के विलय के कारण आईएफएससी कोड दोस्तों जो है कुछ बैंकों के बदल गए हैं और जो आपने पहले आईएफएससी कोड दिया है वह कोड चेंज हो चुका है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपना जो फॉर्म है वह अपडेट कराना होगा, चाहे आप किसी भी योजना का लाभ लेते हैं और आप किसी भी बैंक खाते में लाभ ले रहे हैं तो आप एक बार चेकआउट जरूर करिएगा कि आपका आईएफएससी कोड वही है या फिर बदल चुका है। सभी बैंकों के तो आईएफएससी कोड नहीं बदले हैं, लेकिन कुछ बैंकों के आईएफएससी कोड बदल चुके हैं। इसलिए आवेदक को अपना नया जो आईएफएससी कोड है वह दोस्तों अपडेट कराना होगा और वही फॉर्म में देना होगा, तभी आपकी जो किस्तें हैं वह आ पाएगी। वहीं दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब चार हज़ार जो रुपये हैं वह किन किसानों को दिए जाएंगे। चलिए दोस्तों उसके बारे में भी हम जान लेते हैं। चार बड़ी गलती हमने आपको बताई है, अगर आप इन गलतियों को सुधार लेते हैं तो आपकी जो किस्त है वह आपके बैंक खाते में आ जाएगी। तो दोस्तों ग्यारहवीं किस्त के साथ चार हज़ार रुपये उन किसानों को मिल सकते हैं जिन किसानों की दसवीं किस्त रुकी हुई है, यानी कि दसवीं और ग्यारहवीं किस्त किसानों को एक साथ मिल सकती है। लेकिन यह लाभ तभी मिल सकता है जब किसान अपनी गलतियों को सुधार लेते हैं या फिर जो अपडेट किया गया है उनके अनुसार केवाईसी कंप्लीट करना भी ज़रूरी है। केवाईसी करानी होगी और जो भी गलती आपने की है वह गलती आपको सुधारनी होगी, तभी आपको लाभ मिल पाएगा। तो दोस्तों अगर कोई भी सवाल है आपका तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब यहाँ पर दिया जाएगा। और आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और उसका लाभ आप उठा सकें। अब दोस्तों आपसे चाहते हैं इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।